हे फूडीज़, आज मैं फिर से लेके आई हूँ एक Breakfast recipe. ये काफ़ी हेल्दी है और झटपट वाली recipe है। लास्ट टू लास्ट ये 15 से 20 मिनट में बन जाती है और बड़ों को तो क्या बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप एक बोल ले लें, उसमें मैं डाल रही हूँ हाफ कप सूजी। आप यहाँ पे सूजी या फिर रवा दोनों में से जो आपके पास है वो यूज़ कर सकते हैं। और उसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप जितना पानी और एक बार इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये थोड़ा सा सूखा लग रहा है तो थोड़ा पानी मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सूजी और पानी को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें आपको डालना है अदरक। मैंने यहाँ पे एक इंच अदरक को ग्रेट किया है और तीन से चार हरी मिर्च है जिसे मैंने इस तरह बारीक कट कर लिया है। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार लें, जितना तीखा खाते हैं आप उसके हिसाब से आप इसमें मिर्ची डालें। टू टेबल स्पून जितना मैंने यहाँ पे कोरिएंडर लीव्स को चॉप्ड करके डाला है। मुझे ज़्यादा तीखा पसंद है इसीलिए मैंने यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्च डाली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे थ्री फोर्थ कप जितना मिक्स वेजिटेबल लिया है, जिसमें मैंने कैरेट, अनियन, टमाटर, शिमला मिर्च ऐड किया है। आप चाहे तो इसमें कॉर्न और मटर भी ऐड कर सकते हैं। तो सभी वेजिटेबल्स को मैंने फाइनली चॉप्ड किया है। उसके बाद वन टीस्पून जीरा, वन टीस्पून नमक डालें और फिर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले। सूजी और वेजिटेबल्स को बहुत ही अच्छे से मिक्स करके हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि जो सूजी है वो बहुत ही अच्छे से फूल जाए। तो जब तक सूजी फूल रही है, मैंने साइड में यहाँ पे देखिए ब्राउन ब्रेड ली है। ये टोटल मैंने सिक्स पीस लिए हैं। आप यहाँ पे रेगुलर ब्रेड जो रहती है वाइट वाली वो भी यूज़ कर सकते हैं, बट क्योंकि मुझे इस ब्रेकफास्ट को थोड़ा सा हेल्दी बनाना था इसीलिए मैंने यहाँ पे व्हीट फ्लावर ब्रेड यूज़ किया है। सिक्स पीस लिए हैं। इन सभी ब्रेड्स को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह तोड़ ले। तो ब्रेड को तोड़ने के बाद मैं इसे एक मिक्सर जार में शिफ्ट कर देती हूँ। मिक्सर जार में डालने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ खट्टा दही है, ये गाढ़ा दही लेना है हाफ कप, और थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे ताकि इसे मैं अच्छे से पीस पाऊँ और एक स्मूथ बैटर बना लेना है इसका। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और काफ़ी स्मूथ है ये बैटर। अगर आपको पीसते समय पानी की ज़रूरत और लगती है तो आप इसमें पानी जो है और ऐड कर सकते हैं। तो इस बैटर को मैं वेजिटेबल वाले बोल में ऐड कर देती हूँ।
तो बैटर और वेजिटेबल्स को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये जो ब्रेकफास्ट है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ही कम टाइम में रेडी हो जाता है। तो ये जो बैटर है वो थोड़ा सा थिक लग रहा है तो मैं मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डाल के वो बैटर भी ले लेती हूँ ताकि बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। और इसे भी मिक्स करके हम इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इमीडिएटली भी इसे बना सकते हैं। और थोड़े से मैं इसमें चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, ऑलमोस्ट हाफ टी स्पून जितना। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च और चिली फ्लेक्स अवॉइड कर सकते हैं। तो इसे मैं रख रही हूँ 10 मिनट के लिए। आफ्टर 10 मिनट्स मैं इसमें डाल रही हूँ इनो। तो यहाँ पे आपको वन टीस्पून इनो डालना है या फिर वन पैकेट जो रहता है इनो का वो आप पूरा डाल दें। मैंने यहाँ पे ग्रीन वाला सैशे यूज़ किया है, आप यहाँ पे ब्लू वाला इनो भी यूज़ कर सकते हैं। इनो आप तभी डालें जब आपको ये ब्रेकफास्ट बनाना हो, पहले इनो डाल के नहीं रखना है इस बैटर को। तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब जल्दी से हम इसके ब्रेड उत्तपम या फिर ब्रेड चिल्ला बना लेते हैं। नॉनस्टिक तवा मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, तवा अच्छे से गर्म हो जाता है। उसके बाद बैटर को देखिए इस तरह फैला लेना है, बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखे। उसके बाद आपको इस पे घी या फिर ऑयल जो आपको सही लगे आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे घी यूज़ किया है। उसके बाद मैं इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही पकाने वाली हूँ। जब आप इसे ढककर कुक करते हैं तो ये बहुत जल्दी कुक हो जाता है। तो एक साइड को कुक होने में दो से तीन मिनट ही लगे हैं। तो ऊपर मैंने फिर से थोड़ा सा घी लगा दिया है और इसे जल्दी से हम टर्न कर देते हैं। टर्न करने के बाद इसे दूसरे साइड से भी बहुत अच्छे से कुक करना है। तो इसे मैंने फिर से ढक दिया है और तीन से चार मिनट के बाद एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से कुक हो गया है। तो एक और मैं आपको ब्रेड उत्तपम बना के दिखाती हूँ। गैस का फ्लेम आपको मीडियम ही रखना है स्टार्टिंग से एंड तक। बैटर को इस तरह देखिए बहुत अच्छे से फैला ले, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है। ये जो ब्रेड का उत्तपम है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। अगर आपको क्रिस्पी पसंद है तो आप इसमें एक से दो टेबल स्पून जितना राइस फ्लावर भी ऐड कर सकते हैं। तो ये जब कुक हो जाता है तो घी लगा ले या फिर ऑयल लगाने के बाद बहुत ही जल्दी से टर्न कर ले और इसे फिर से हम ढककर कुक कर लेते हैं। आप इसे टिफ़िन बॉक्स में भी बच्चों को दे सकते हैं, वो बहुत ही शौक से खाएंगे। तो ये देखिए मैं एक आपको ब्रेड उत्तपम जो है पास में से दिखा रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये।
तो आज इस ब्रेड उत्तपम या फिर चिल्ले को मैं इंजॉय कर रही हूँ कोकोनट चटनी के साथ। आप इसे केचप या ग्रीन चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। आई होप कि आपको जो recipe है काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर recipe अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.